सूप्रभाद प्यारे बच्चों, गरीमा ने अपनी पुस्तक में कुछ वाक्य पड़े, जिन में कही कही शब्दों की जगह उसके चित्र दिये गए हैं। गरीमा उन चित्रों के नाम अपनी पुस्तक में लिखना चाहती हैं। आप गरीमा की मदद करिए। आपको समझ में आया कीस में हमें क्या करना है। गरीमा को कुछ चित्र दिये गए हैं और शब्द नहीं दिये गए। आपको वे चित्र पहचानना है और उसका नाम लिखना है और अपना वाक्य पूरा करना है। जैसे आईए सबसे पहले देखें, यहाँ पर आपको एक बॉक्स में काफी सारे शब्दी हैं, तो हम साथ साथ इन्हें पढ़ेंगे और साथ साथ लिखेंगे, अब देखें, एक एक, एक तो लिखा हुआ है, अब यहाँ पर चित्र है, यह किसका चित्र है, लड़का, एक ल बढ़ूर लगाना, लड़का, एक लड़का, यह किसका चित्र है, गरीमा की मदद करो, यह सडक का चित्र है, बिल्कुल सही, एक लड़का, सडक, अब जल्दी से लिखो सडक, सडक यहां देखो आपकी मदद के लिए सडक सडक लिखा है यहां से देखके आपको यहां लिखना है सडक और लड़का भी लिखा है लड़का तो यहां पर आपको पहले लिखना था लड़का और फिर सडक पर पर जा रहा था बिलकुल सही एक लड़का सडक पर जा रहा था अब आपको समझ में आया ये कैसे करना है अब दूसरा वाक्य देखे अब यह है चित्र बताओ किसका है सडक बिल्कुल सही तो जल्दी से लिख दो सडक, सडक, सडक यहां से देखो सडक, सडक और लिख दो सड़क के पास एक पेड था अब जल्दी से बताएं यह किसका चित्र है पेड तो जल्दी से लिखेंगे पेड अब देखें यहाँ पे पको एक ही मात्रा पेड पर पर यह किसका चित्र है आम पेड पर आम तो यहाँ लिखेंगे आम, यहाँ से देखो, आम आम, यहाँ लिखेंगे आम, आम लगे थे, पेड़ पर आम लगे थे अगला चित्र देखें, कोआ, चल्दी से यहाँ लिखें, कोआ, कोआ, पएड़ पेड, पर पर ब एठ कर बैठ कर आम खा रहा था कोआ पेड़ पर बैठ कर आम खा रहा था आएगे पड़े, एक, एक, आम, आम, अब यहाँ किसका चित्र है, पेड़, एक आम, यहाँ लिखेंगे पेड़ से नीचे गिर गया एक आम पेड़ से नीचे गिर गया यहाँ शुरू में ही चित्र है लड़का तो जल्दी से लिखें लड़का आम उठाकर खाने लगा अगला चित्र अगला देखें वाके फिर फिर वह वह अपने अपने यह किसका चित्र है घर यहाँ देखें लिखा है घर घर जल्दी से यहाँ से देख कर लिखेंगे घर घर चला चला गया फिर वह अपने घर चला गया इसी तरह आप यह कारे पुस्ति का पूरी करें धन्यवाई